नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ऑल एग्जाम गाइड गुरु पर। दोस्तों आप देख रहे हैं फ्री gk का प्रैक्टिस सेट पेपर। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपके लिए 2000 क्वेश्चंस की gk की पीडीएफ दे दे रहा हूं। पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा, सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे हुए प्रश्न हैं, याद कर लीजिएगा और अच्छा स्कोरिंग करिएगा। वीडियो पूरा देखिएगा, चेक करिए कितना क्वेश्चन आपसे इसमें बनता है और अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करिएगा। फ्री वीडियो है, आपके दोस्त जरूर देखेंगे। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, इनमें से कौन सा शासक दास या गुलाम राजवंश से संबंधित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? इनमें से कौन सा शासक दास या गुलाम राजवंश से संबंधित है? तो सही उत्तर हो जाएगा इल्तुतमिश दास या गुलाम राजवंश से संबंधित है। राइट आंसर है इल्तुतमिश इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्वविख्यात डोनबास कोयला क्षेत्र किस देश में स्थित है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो विश्वविख्यात डोनबास कोयला क्षेत्र यूक्रेन में है। ऑप्शन नंबर यूक्रेन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, संविधान का कौन सा अनुच्छेद संघ लोक सेवा आयोग से संबंधित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो संविधान का अनुच्छेद 315, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। संविधान का अनुच्छेद 315 संघ लोक सेवा आयोग से संबंधित है। राइट आंसर हो जाएगा option number D is correct answer. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है, दिल्ली का प्रसिद्ध वैधशाला का नाम क्या है? इनमें से क्या उत्तर हो जाएगा? दिल्ली की प्रसिद्ध वैधशाला जो है इनमें से कौन सी है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो दिल्ली की प्रसिद्ध वैधशाला का नाम है Jantar Mantar. Option number C यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विश्व साक्षरता दिवस किस दिन मनाया जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? विश्व साक्षरता दिवस किस दिन मनाया जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 8 सितंबर को, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। विश्व साक्षरता दिवस मनाते हैं। राइट आंसर है 8 सितंबर प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। समुद्र में बहिर्वृष्ट भूमि क्या कहलाती है? समुद्र में बहिर्भ्रष्ट भूमि क्या कहलाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा समुद्र से बहिर्भ्रष्ट या समुद्र में बहिर्भ्रष्ट भूमि को प्रायद्वीप कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, प्रायद्वीप राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, दिलवाड़ा का जैन मंदिर किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? दिलवाड़ा का जैन मंदिर जो है किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर क्या है? तो दिलवाड़ा का जैन मंदिर राजस्थान राज्य में है। ऑप्शन नंबर राजस्थान राज्य प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार को कौन प्रकाशित करता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार को कौन प्रकाशित करता है? तो राजा राममोहन राय जी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। फारसी साप्ताहिक मिरातुल अखबार को राम, राजा राममोहन राय प्रकाशित करते हैं, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, टेलीग्राफिक पठार निम्न में से कहां पर स्थित है? टेलीग्राफिक पठार निम्न में से कहां स्थित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो उत्तरी अटलांटिक महासागर में टेलीग्राफिक पठार है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। उत्तरी अटलांटिक महासागर इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलबरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? अलबरूनी किसके शासनकाल में इतिहासकार था? तो राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद गजनवी के शासनकाल में। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अलबरूनी इतिहासकार था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में सबसे अधिक अविश्वास प्रस्ताव स्वीकार किए गए? कौन से प्रधानमंत्री के कार्यकाल में सबसे अधिक अविश्वास प्रस्ताव स्वीकार किए गए? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो नरसिम्हा राव जी के कार्यकाल में सबसे अधिक अविश्वास प्रस्ताव स्वीकार किए गए, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, महाबली गंगा किस देश की सबसे बड़ी नदी है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? महाबली गंगा किस देश की सबसे बड़ी नदी है? तो राइट आंसर हो जाएगा श्रीलंका की सबसे बड़ी नदी है महाबली गंगा। ऑप्शन नंबर श्रीलंका प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ज्वालामुखी गतिविधियों से किस प्रकार की झील बनती है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? ज्वालामुखी गतिविधियों से किस प्रकार की झील बनती है? राइट आंसर क्या है? तो ज्वालामुखी गतिविधियों से कॉल्डेरा झील बनती है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, कॉल्डेरा झील। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? कौन से बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो औरंगजेब के सेना में, औरंगजेब बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय रसदार फल अनुसंधान केंद्र कहां पर अवस्थित है या कहां पर स्थित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो राष्ट्रीय रसदार फल अनुसंधान केंद्र राइट आंसर हो जाएगा नागपुर में है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, नागपुर प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गुलबदन बेगम किसकी पुत्री थी? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? गुलबदन बेगम जो है किसकी पुत्री थी? तो राइट आंसर हो जाएगा बाबर की पुत्री थी गुलबदन बेगम। ऑप्शन नंबर बाबर प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? क्या उत्तर हो जाएगा? गांधी जी कौन से गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे? तो गांधी जी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए लंदन गए थे। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जूनागढ़ से प्राप्त संस्कृत का पहला अभिलेख किस शासक का है? क्या उत्तर हो जाएगा? जूनागढ़ से प्राप्त संस्कृत का पहला अभिलेख किस शासक का है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो जूनागढ़ से प्राप्त पहला संस्कृत का अभिलेख जो है रुद्रदामन का है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, रुद्रदामन प्रश्न का सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न है, गारो हिल्स कहां पर है इनमें से? राइट आंसर क्या है बतलाइए। गारो हिल्स जो है कहां पर है? सही उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्न के लिए? राइट आंसर क्या हो जाएगा? चलिए देखते हैं। तो गारो हिल्स जो है राइट आंसर है ऑप्शन नंबर मेघालय में है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, मेघालय प्रश्न के लिए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो थार मरुस्थल दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल है। राइट आंसर हो जाएगा। विश्व डाक दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? क्या उत्तर हो जाएगा? विश्व डाक दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व डाक दिवस 9 अक्टूबर को हर वर्ष मनाते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोमोडो नेशनल पार्क कहां पर है? क्या उत्तर हो जाएगा? कोमोडो नेशनल पार्क कहां पर है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इंडोनेशिया में है Komodo national park. Option number C यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। इंडोनेशिया प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किसका आक्रमण भारत पर किया गया द्वितीय तुर्क आक्रमण था? इनमें से किसका आक्रमण भारत पर किया गया द्वितीय तुर्क आक्रमण था? तो option number B Mohammad Ghori के द्वारा किया गया आक्रमण भारत पर द्वितीय तुर्क आक्रमण था। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी कब नियुक्त किया गया था? क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? महारानी विक्टोरिया को भारत की साम्राज्ञी अठारह में नियुक्त किया गया था। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, अठारह राइट आंसर है। संयुक्त राज्य अमेरिका की डेथ वैली कहां पर स्थित है? क्या उत्तर हो जाएगा? तो संयुक्त राज्य अमेरिका की डेथ वैली कैलिफोर्निया में है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्यारहवीं सदी के भारत का दर्पण इनमें से किस बुक को कहते हैं, किस किसे कहते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ग्यारहवीं सदी का दर्पण जो है किताबुल हिंद को कहा जाता है। इसमें सारी जानकारी मिलती है ग्यारहवीं सदी के भारत की, इसीलिए दर्पण कहा गया है इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न, पंजाब के हिंदू शाही राजवंश को किसने स्थापित किया था? पंजाब के हिंदू शाही राजवंश को किसने स्थापित किया था? तो कल्हर ने। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, पंजाब के हिंदू शाही राजवंश को स्थापित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख मिलता है? भारतीय संविधान के किस भाग में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख मिलता है? तो भाग पांच में संघीय न्यायपालिका का उल्लेख मिलता है। राइट आंसर हो जाएगा। लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए कौन से राज्य में सर्वाधिक सीटें आरक्षित हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए सर्वाधिक सीटें आरक्षित हैं मध्य प्रदेश में। ऑप्शन नंबर बी यहां सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजातशत्रु के बाद मगध में किसका शासन स्थापित हुआ? तो अजातशत्रु के बाद में मगध में उदयन का राज्य स्थापित हुआ, शासन स्थापित हुआ। राइट आंसर हो जाएगा उदयन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। तो दोस्तों ये था आपका gk का प्रैक्टिस सेट पेपर। वीडियो को अपने दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा, फ्री वीडियो है, आपके दोस्त जरूर देखेंगे। वीडियो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे रोज के वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। हम आपसे अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।